दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और बात करते हैं एक लंबे गैप के बाद आई थिंक Conor McGregor के बारे में और जो कुछ न्यूज़ निकल के आ रही हैं पिछले कुछ दिनों से। हालांकि विद कॉनर अगर आप चाहें तो वो इतना सारा कंटेंट पोस्ट करते हैं Instagram पे, ऑब्वियसली ट्विटर पे, कि हर रोज़ हम उनके बारे में एक वीडियो बना सकते हैं, नो डाउट। उसे आप न्यूज़ बोलेंगे या सिर्फ अपडेट बोलेंगे वो आप पर है, बट स्पेशली मेरे जैसा बंदा डेफिनेटली उस पर एक वीडियो, उन पे एक वीडियो रोज़ बना सकता है। बट वो न्यूज़ नहीं होगी, वो बस होगा हाँ कुछ अपडेट है, आज कॉनर ने बाइसेप्स एक्सरसाइज की, आज कॉनर ने ये कमेंट मारा उसके खिलाफ, आज कॉनर और हेनरी सेहुडो फाइट कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, आज कॉनर इंसल्ट कर रहे हैं आ, किसी और बेनील देरियुश को। So it's always something. Conor हमेशा एक्टिव रहते हैं सोशल मीडिया पे और उनके फैंस हैं उनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लिए। बट लास्ट कुछ दिनों में जो कुछ न्यूज़ आई वो शायद थोड़ी सी नोटवर्दी हैं, शायद इस लायक है कि हम बात करें उनके बारे में। सबसे पहले माइक टाइसन, जो कि शायद वर्ल्ड के one of the famous fighter हैं आज की डेट में भी, उनने कमेंट किया था कि अगर वापस आ रहे हैं कॉनर तो बजाय सीधा फाइट करने के against champions, against elite level fighters, उन्हें कुछ हल्की फाइट्स लेनी चाहिए। एक दो फाइट, तीन फाइट, थोड़े से लो रिस्क लेवल पे, आ, और अपना बिल्ड करें कॉन्फिडेंस, बिल्ड करें अपना फॉर्म, और फिर जाके वो फाइट करें अगेंस्ट टॉप फाइटर्स, और फिर जाके वो फाइट करें बेल्ट के लिए। और ऑब्वियसली बहुत से लोगों ने इस पर कमेंट किया। माइकल बिस्पिंग ने कहा कि इशू नहीं है with confidence, Conor is still confident, but issue यहाँ पे ये है कि lack of activity and again motivation. और उन्होंने ये भी कहा कि अगर वो वापस आते हैं और फाइट करते हैं किसी हल्के फाइटर से और हार जाते हैं या बहुत मुश्किल से जीतते हैं तो वहाँ पे वो और रिस्क है, बिकॉज देन आपके पास चार फाइट आप हार गए हैं लगातार और अगेंस्ट लो लोअर रैंक्ड फाइटर्स, तो कैसे आप उनको बिल्ड करेंगे। सो, यहाँ पे प्रो एंड कॉन्स हैं कि किससे फाइट करवाएं कॉनर को, कौन होना चाहिए नेक्स्ट कॉनर के लिए। नाउ अगर उनका आप देखें जो उनका सोशल मीडिया अकाउंट है, वो जो वीडियो पोस्ट कर रहे हैं अब तक पिछले कुछ हफ्तों से खासकर, वो सिर्फ और सिर्फ कर रहे हैं बॉक्सिंग ट्रेनिंग। उन्होंने कहा कि ही इज़ स्टिल वेटिंग कि वो कब अपना जो इंजर्ड लेग है वो यूज़ करें। uh, कुछ टेस्ट करने बाकी हैं, ऑब्वियसली हर हफ्ते वो टेस्ट करवाते हैं, so he still not sure कि कब वो अपना उस इंजर्ड लेग को फिर से यूज़ कर पाएंगे लेग किक्स के लिए या फॉर ग्रैपलिंग, फॉर रेसलिंग, कब यूज़ करें। लेकिन आज की डेट तक, अब तक वो सिर्फ और सिर्फ बॉक्सिंग या वेट ट्रेनिंग कर रहे हैं। ऑब्वियसली लाइक looks jacked. और द ओवरऑल जो जो कंप्लीट ट्रेनिंग है MMA की, वो अब तक उन्होंने स्टार्ट नहीं की है। सो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है। लगभग तीन हफ्ते तीन महीने पहले हम बात कर रहे थे कि शायद पॉसिबल है कि कॉनर जून जुलाई के आसपास वापस आएंगे और फाइट कर सकते हैं, क्योंकि July is a big card. अब हम बात कर रहे हैं कि शायद वो साल के आखिर तक वापस आएंगे, बट फ्रैंकली मुझे लगता है uh, कि अब वो वापस आएंगे शायद नेक्स्ट ईयर ही। अगर वापस आते हैं वो साल के एंड तक, गुड, बट चांसेस उसके कम मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अब तक वो लेग को यूज़ ही नहीं कर रहे और लेग किक चेक करना, लेग किक मारना और बाकी से सब चीज़ें करना, I don't think वो इतना जल्दी हो पाएगा कि वो एक फ़ाइट के लिए रेडी हो पाएँ। Boxing fight maybe, but not MMA fight. और ये एक बड़ा पॉइंट है। और I think वो खुद भी जानते होंगे कि कोई यहाँ पे जल्दी नहीं है वापस जाने की ऑक्टागन के अंदर, because एक बड़ी इंजरी थी, एक बहुत बड़ी मेजर इंजरी थी, उससे वो बाहर निकल रहे हैं, उससे उबर रहे हैं। So he need some time, no no doubt. और मेरे हिसाब से जो कमेंट्स उनके आ रहे हैं धीरे धीरे कि he is enjoying this new physique, this new weight, और शायद वो नहीं कट करेंगे फिर से वेट 155 पाउंड का। नाउ बहुत से नाम हैं जो कि उनका वेट कर रहे हैं। tony ferguson रोज़ उनको, नो रोज़ तो नहीं, बट हफ्ते में एक बार बोलते हैं Conor McNuggets, I am coming for you and all. So Tony Ferguson I think एक उस लिस्ट में हैं जो कि शायद फाइट करना चाहें, या एज ए फ़ैन हम देखें फाइट करते हुए उनको अगेंस्ट। uh, लेकिन जो नाम जो मेरे माइंड में है उनके लिए uh, वो है michael chandler. वेल, ऐसा इसलिए नहीं कि बस उन्होंने कॉल आउट किया है दो बार कॉनर को बहुत बड़े लेवल पे जाके, बट ऐसा इसलिए भी कि ये इनके लिए एक सही फाइट होगी। अगर फाइट करते हैं कॉनर अगेंस्ट tony ferguson, जो कि ऑलरेडी एक चार फाइट की लूजिंग स्ट्रीक पर है, तो शायद उन्हें कुछ खास नहीं मिलेगा। और मे बी फैंस जैसे कि क्या tony ferguson ऑलरेडी हार चुके हैं चार फाइट लगातार, व्हाट्स द पॉइंट. लेकिन अगर वो फाइट करते हैं अगेंस्ट चैंडलर, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा सा फेवरेबल मैचअप भी उनके लिए है, in terms of stand up fighter हैं, you know Conor is very good in striking, you know Chandler थोड़े से कई बार शॉट्स नहीं देख पाते, गिर जाते हैं, नॉकडाउन हो जाते हैं, तो उस हिसाब से देखें तो एक, एक अच्छा मैच है उनके लिए वो। बट फ्रैंकली जिस हिसाब से कॉनर कह रहे हैं, he will not come back in 155, वापस आएंगे 170 पाउंड्स में। तो ये पॉसिबल है कि या तो यहाँ से जो उनके अपोनेंट हैं, चाहे वो हो चैंडलर, चाहे वो हो फर्गसन, जो भी है, वो मूव करें नेक्स्ट डिवीजन और उनसे वहाँ फाइट करें। Because I am sure कि चैंडलर और फर्गसन दोनों ने कई कई बार कहा है कि ये डिवीजन उनके लिए बहुत लंबे टाइम तक नहीं you know सही रहेगी, because they are so big, Chandler is so big, he is so thick.
सो और वो खुशी से शायद मूव करेंगे नेक्स्ट डिवीजन में। तो ये एक बड़ी पॉसिबिलिटी है कि वो पिक करें एक अपोनेंट जो कि फाइट करता है 155 पाउंड में, बट वो फाइट हो 170 पाउंड में, just like Donald Cerrone fight जो कि हुई थी। आई थिंक, और ये मेरा मानना है, डेना वाइट और UFC बहुत ट्राई करेंगे कि ना फाइट मिले कॉनर को अगेंस्ट मासविडाल और ना ही मिले अगेंस्ट उस्मान, कि वो उनके लिए सही मैचअप नहीं है। Obviously Usman is a champ, big fighter, जो कि शायद फाइट करना चाहेंगे इन नेक्स्ट डिवीजन 185 पाउंड डिवीजन। कोई सेंस नहीं बनता कि यहाँ पे फाइट करें Conor against Usman, even against Masvidal, जो कि कई बार पुश कर रहे हैं कि hey I want to fight Conor, और वो ऐसे इसलिए कर रहे हैं बिकॉज उनके डिवीजन में जो टॉप नाम है वो सब रेसलर्स हैं। Usman, Colby, Khamzat, Belal, Burns, all are good on ground. तो आई थिंक इसलिए वो शायद सोच रहे हैं कि यार अगर मैं वहाँ जाऊँगा फिर से अपने डिवीजन में, जो ऊपर पांच लोग हैं बड़े, they all are good on ground और मैं नहीं हूँ, तो मेरे लिए क्या बड़ी फाइट पॉसिबल है। नेट डियाज एक फाइट थी जो बड़ी उनके लिए पॉसिबल थी और आई थिंक वो अब शायद नहीं है क्योंकि जो चल रहा है इशू विद नेट डियाज। तो आई थिंक ये जो फाइट है कॉनर की, ये उनके लिए शायद बेस्ट है। साइज़ उनके पास ज़्यादा होगा और ऑब्वियसली वेट ज़्यादा होगा, तो इसलिए वो कर रहे हैं call out. <laughs> But I I feel कि अगर डेना वाइट स्मार्ट हैं, जो कि आई थिंक ऑब्वियसली हैं, वो ट्राई करेंगे कि कॉनर फाइट ना करें अगेंस्ट मासविडाल और ना करें अगेंस्ट उस्मान, और वो फाइट करें किसी ऐसे फाइटर से जो कि 155 पाउंडर है मेरे हिसाब से। बट वी विल सी क्या होगा दोस्तों। बट ये बात साफ है कि कॉनर अभी भी बहुत दूर हैं इससे पहले कि वो फिर से फाइट करें, कम से कम छः महीने दूर <laughs> अगर और ज़्यादा नहीं तो। और वापस वो आएंगे तो मोस्ट प्रोबेबली वापस आएंगे 170 पाउंड डिवीजन में, मोस्ट प्रोबेबली, ये मेरा मानना है। एंड येस आई एग्री, उन्हें कुछ हल्की फाइट्स करनी चाहिए। डायरेक्टली फाइट करना अगेंस्ट उस्मान या इवन अगेंस्ट ओलिवेरा इस टाइम पे सही नहीं होगा। Concept of tune up fight बहुत कम यूज़ करते हैं हम MMA में, बट करना चाहिए, खासकर फॉर कॉनर, क्योंकि एज ए फ़ैन हम चाहेंगे कि वो लंबा गेम खेलें, वो हर साल फाइट करें, कम से एक फाइट करें, नो इशू। जो लास्ट टाइम लास्ट ईयर उन्होंने दो फाइट की थी और दोनों फाइट की वजह से जो जो पैसा कमाया UFC ने वो बहुत ज़्यादा कमाया, best year of their entire history. और आई एम श्योर कि इसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है उन दो बड़ी फाइट्स का, Conor versus Poirier second and third fight का। दोस्तों एनीवे ये था मेरा वीडियो फॉर Conor McGregor. मिलते हैं next time, take care, bye bye.